दिसंबर का महीना चल रहा है, दिसंबर का महीना चल रहा है और आपकी गाय भैंस गर्म नहीं हो रही है। दिसंबर का महीना चल रहा है, आपकी गाय भैंस गर्म नहीं हो रही है। और गाय भैंस के गर्म होने का कुछ सीजन होता है। वैसे तो गर्म हमेशा होती हैं, लेकिन कुछ ऐसा सीजन होता है कि वहाँ पर ज़्यादा गर्म होती है और कंती भी ज़्यादा होती हैं। तो जिन गाय भैंसों में गर्म ना होने की समस्या है या पहला है, उम्र हो गया है, तो उनको आप किसी तरीके से दवा के माध्यम से आप गर्म करके याई करा दीजिए और निश्चित सफलता मिलेगी। तो चलिए चलते हैं, अगर जानवर पूरी तरह से तैयार है या बच्चा दिए बहुत दिन हो गया, गर्म नहीं हो रही है, तो उसको हम सबसे पहले क्या करेंगे? क्योंकि अगर फरवरी बीत जाएगा, फरवरी बीत जाएगा तो फिर जल्दी हीट पे नहीं आएंगी और आपका लगभग छः सात महीने बेकार जाएगा। तो सबसे पहले हम किसी अच्छे किसी अच्छे दवा से अपने पशु का, गाय भैंस का डिवर्मिंग करते हैं। और इस समय ऐसे दवा से डिवर्मिंग करें जो एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों को मारे। एक्सटर्नल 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 और इंटरनल कीड़े दोनों को मारे, अर्थात शरीर के ऊपर भी कीड़े इस समय रखते हैं ज़्यादा, जैसे किलनी हुआ या कोई भी पैरासाइट हुआ, क्योंकि इस समय जानवर को आप अंदर बांधते हैं, पुआल में बांधते हैं, तो इस समय शरीर के ऊपर कुछ पैरासाइट पड़ जाते हैं, इनको मारना ज़रूर होता है। साथ में पेट के कीड़े को मारने के लिए भी हमें दवा देनी पड़ेगी। तो क्यों ना एक ऐसी दवा दें कि जहाँ पर दोनों कीड़ों को मारे। तो इसके लिए जैसे आता है एल्बा, एल्बा आता है। इस समय देने के लिए albendazole और आइवरमेक्टिन का साल्ट बहुत ही बेस्ट है। दोनों कीड़ों को मारेगा, albendazole एंड आइवरमेक्टिन या फिनमेंडाजोल आइवरमेक्टिन। आइवरमेक्टिन जरूर रखिए क्योंकि हमें बाहर मारना है, अंदर भी मारना है। और कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि केवल डिवर्मिंग कराने से ही पशु गर्म हो जाता है। अगर डिवर्मिंग कराने से पशु नहीं गर्म होता है एक हफ्ते के अंदर, दो चार दिन के अंदर, तो आप किसी अच्छे मिनरल मिक्सचर, अच्छे मिनरल मिक्सचर का पाउडर खिलाइए, जैसे चिलेटेड एग्रीमिन फोर्ट हुआ या फिर बहुत से आते हैं खुराक हुआ। या अगर आप इसको ना खिला पाएँ क्योंकि इसमें थोड़ा नापना पड़ता है कितना दें कितना ना दें, तो मिनरल का बोलस भी आने लगा है, जैसे एग्रीमिन आई, एग्रीमिन आई स्ट्रोफिट बोलस। हम दवा का नाम बता रहे हैं कि आप ये मत समझिएगा कि हम किसी कंपनी का प्रचार कर रहे हैं, हम वही बता रहे हैं कि जो हम प्रयोग करते हैं और अच्छा रिजल्ट देता है। तो आप किसी भी कंपनी का ले लीजिए, लेकिन अच्छी कंपनी का लीजिए।
bolus और कम से कम 21 दिन खिलाइए। 21 दिन आप लगातार खिलाइए। खिलाने के बाद आप देखेंगे कि गाय भैंस ज़रूर हीट पे आ जाती हैं। क्योंकि मिनरल में क्या होता है, शरीर के अंदर की कमजोरी को दूर करता है, पशु को स्वस्थ रखता है और कुछ जैसे A D H three selenium होते हैं, जानवर को हीट में लाने का काम करते हैं। तो ये सब तत्व जिसमें रहता है उसको आप खिला सकते हैं और पशु निश्चित ही हीट में आएगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि इतना करने के बाद पशु हीट पे नहीं आ रहा है, पशु हीट पे नहीं आ रहा है, तो आप किसी डॉक्टर को बुलाइए और कहिए डॉक्टर साहब चेक कर दीजिए। अक्सर देखा जाता है कि इस कंडीशन में हाथ लगाने से अगर रेक्टम में हाथ गया, बच्चेदानी के ऊपर हाथ गया, बच्चेदानी में कुछ ऐसी प्रक्रिया होती, हार्मोन उत्पन्न होते हैं कि हाथ लगाने से ही जानवर हीट पे आ जाएंगे और हीट पे आ जाएंगे तो आप एआई कराइए, पाल खिलाइए, पाल भैंसे से ज़रूर कंसीव होंगी। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल सब्सक्राइब अवश्य करें।